तो गाइज मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो ये रही गाइज पहली official update video CM Punk के official Survivor Series WWE return के बाद। बहुत सारी अपडेट है cm Punk को लेके, भाई बता भी नहीं सकता मैं, इतनी सारी है। सब कुछ इस वीडियो में नहीं कवर करूंगा वरना ये वीडियो बहुत लंबी होगी, 20-30 मिनट की। अगली वीडियोस में भी कवर करेंगे कुछ। अभी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है थोड़ी वो मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको एक Exclusive फुटेज दिखा दूँ cm Punk की। cm Punk का शॉकिंग रिटर्न हुआ Survivor Series के अंदर एंड इस रिटर्न ने बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं नंबर्स के मामले में। क्या रिकॉर्ड्स हैं क्या नहीं है वो मैं आपको आगे आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। अभी के हिसाब से एक जो Exclusive फुटेज है वो आप लोग देख लो। या आप लोग देख सकते हो कि cm Punk ने अपने रिटर्न के बाद जब लीव करा Allstate arena अपनी गाड़ी के अंदर, तो फैंस ने उनको बिल्कुल घेर लिया बाहर। एंड ये स्पेशली इनका क्योंकि होम टाउन था तो ये चीज़ होनी थी एंड फैंस इनके लिए यानी कि best in the world CM Punk के लिए चांस लगा रहे थे। cm Punk भी काफ़ी खुश दिख रहे थे, ऑटोग्राफ दिया cm Punk ने यहाँ पे कुछ लोगों को एंड ये जो है काफ़ी इनक्रेडिबल फैन मोमेंट था फैंस के लिए भी एंड cm Punk के लिए भी। अब ऐसे में गाइस ये चीज़ देखो बहुत ही कम होती है, नॉर्मली सुपरस्टार्स आते हैं, फैंस एंजॉय करते हैं एंड उसके बाद चले जाते हैं। ये चीज़ जो है नॉर्मली आपको इंडिया में देखने को मिलेगी कि लोगों ने सेलिब्रिटी को या फिर अपने किसी फैन, अपने किसी फेवरेट को घेर लिया एंड फैन मोमेंट वो लोग कर रहे हैं। तो ये चीज़ cm Punk के लिए हुई। शिकागो की क्राउड ने फुल अच्छे से ट्रीट करा home town hero CM Punk को एंड ये काफ़ी ब्यूटीफुल फुटेज थी जो कि मुझे लगा आपको दिखाते हैं। एक और कमाल की चीज़ आपको दिखाता हूँ, बिलीव नहीं हो रहा है कि ये सारी चीज़ें फॉर रियल हो रही है। ये आप लोग देख सकते हो गाइस स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट cm Punk की स्टोरी का। cm Punk ने वो वाली फोटो शेयर करी है जो कि ट्रिपल एच ने पोस्ट करी थी एंड इन दोनों ने कोलैब भी करा इस फोटो को पोस्ट करने के लिए। कमाल की बात है। यहाँ पे ट्रिपल एच अपना आइकॉनिक फिंगर पॉइंट साइन दिखाते हुए cm Punk की तरफ एंड सेम cm Punk भी करते हुए। ये काफ़ी अनइमेजिनेबल था भाई। अभी से कुछ टाइम पहले जब cm Punk AEW से गए थे तो हम लोग कह रहे थे कि हो सकता है कि आ जाएंगे आज ना कल आ जाएंगे, लेकिन वो सिर्फ मजाक में बातें थी, किसने सोचा नहीं था कि रियल में आ जाएंगे। एंड विंस मैकमैन के जाने के बाद कितना कुछ बदल गया। मेरे हिसाब से अगर विंस मैकमैन नहीं जाते हैं तो ना ही ब्रे वायट वापस आते हैं और ना ही cm Punk वापस आते हैं। अनफॉर्चुनेटली ब्रे वायट तो अब नहीं है, लेकिन cm Punk का डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न मेरे हिसाब से विंस मैकमैन रहते तो कभी भी नहीं हो पाता। लेकिन अब because Triple H under control है एंड ट्रिपल एच का ये भी कहना था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि cm Punk काफ़ी बदल चुका है, हम लोग जो है काफ़ी बदल चुके हैं, उन-, उसके लिए एक नई कंपनी है, हमारे लिए वो एक नया बंदा है, तो then for sure आगे काफ़ी कुछ आपको देखने को मिलेगा अच्छा सा। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न हुआ cm Punk का एंड ये वाली फोटो अभी तक अनरियल लग रही है। ये कभी सोचा नहीं था कि होगा। स्पेशली cm Punk ने डब्ल्यू डब्ल्यू को एक टॉक्सिक प्लेस कहा था, बहुत कुछ कहा था, ये तो मैं बहुत सॉफ्ट चीज़ें ही बता रहा हूँ, उसके बावजूद ये चीज़ हुई है, ये काफ़ी अनइमेजिनेबल फॉर श्योर है। आगे बढ़ते हैं गाइस, अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि अगेन cm Punk को लेके। तो cm Punk की नई मर्चेंडाइज भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने रिलीज कर दी है। कहीं से भी डब्ल्यू डब्ल्यू कोई भी कमी नहीं छोड़ने वाली है, कोई भी कमी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्या हुआ है अभी रिसेंटली में कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने ये वाली जो है मर्च रिलीज करी, तुरंत ही कर दी, ऐसा नहीं है कि वेट करा है। एंड आप लोग देख सकते हो कि स्क्रीनशॉट।
ये नई वाली मर्च कैसी लग रही है, काफ़ी स्पेशल लग रही है। एंड cm punk के लिए भाई कुछ भी बना देते ना, अगर एक सिंपल वो वाइट शर्ट जो टी शर्ट पहन के आया था अगर वही भी बेच देते ना ये लोग तो भी एक तुरंत सोल्ड आउट हो जाती, सिर्फ कह के ये cm punk की है। तो अभी तो हाइप इतनी ज़्यादा है कि इन्होंने एक प्रॉपर मर्च रिलीज़ करी है एंड तुरंत सोल्ड आउट हो जाएगी एंड ये बहुत जल्दी ही जाने वाली है टॉप मर्च सेल्स में। फॉर श्योर cm punk के लिए इतनी हाइप बनी है भाई तो फैंस तो बहुत तगड़ा खरीदने ही वाले हैं एंड आधे से ज़्यादा तो इसमें शिकागो वाले ही खरीद लेंगे, उसके बाद बाकी अगर बचे गए तो then बाकी लोग खरीद पाएंगे। तो अभी के हिसाब से wwe कोई भी कमी नहीं छोड़ रही है एंड ये कुछ इन्होंने शेयर कर दी है cm punk की ऑफिशियल मर्चेंडाइज भी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि स्कॉटिश साइकोपैथ Drew McIntyre के बारे में। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको आधी अपडेट बता दी थी, उसके बाद कुछ चीज़ें और निकल के सामने आई है तो मैं आपको बता दूं, पिछली वीडियो जिसने नहीं देखी उसको बता दूं कि एक्चुअली अपडेट निकल के सामने आई थी पी डब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से। बताया गया था कि Drew McIntyre काफ़ी गुस्से में गए थे बैक स्टेज एंड उन्होंने अपने लॉकर रूम के दरवाजे को काफ़ी जोर से फटका मारा, उसके बाद अपनी हुडी भी उन्होंने फेंकी जोर से एंड उसके बाद वो सीधा निकल गया अरेना के बाहर, यानी कि बिल्डिंग इन्होंने छोड़ दी। अब इससे काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो गए कि भाई ये क्यों हो गया, ये ऑल ऑफ अ सडन अचानक ऐसा क्या हो गया, क्या ये cm punk की वजह से? काफ़ी सारे लोग ऐसा सोच रहे थे, तो मैंने पिछले वीडियो में आपको सारी बातें बताई थी, लेकिन अब इसमें जो है थोड़ी और चीज़ें ऐड हुई है, मैं आपको बता दूं। ये फुटेज आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे साफ पता चल रहा है कि जो Drew McIntyre है वो पहले ही निकल रहे हैं, यानी cm punk का रिटर्न इस टाइम पे हुआ ही नहीं था, उससे पहले ही मैकेंटायर निकल गए। काफ़ी गुस्से में दिख रहे हैं वो। एंड अगर आप देखोगे तो ये कैमरामैन इशारा कर रहा है एक्चुअली में मैकेंटायर को कि हाँ, मतलब इस इशारे से पता चल गया कि ये इशारा कर रहा है कि मैकेंटायर को जाने का, तो मैकेंटायर काफ़ी गुस्से में जाते हैं। इससे ये चीज़, दो चीज़ें क्लियर हो गई, एक तो कि cm punk से इसका कोई भी लेना देना नहीं है और दूसरा कि ये कंप्लीट work है, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। एंड काफ़ी सारे लोग तो इस कंक्लूजन तक पहुँच गए थे कि भाई अगर मैकेंटायर का ये वाला एटीट्यूड है तो then लोगों को नहीं लगता था कि वो एक्चुअली में रीसाइन करेंगे wwe के साथ, लेकिन ये भी एक work है। जो सेथ रॉलिंस वाली चीज़ हुई ना सी, cm punk के साथ, वो भी एक work ही है। इन लोगों को पहले से ही पता होगा कि cm punk आने वाले हैं एंड सेथ रॉलिंस ने जिस तरीके से रिएक्ट करा वो फॉर श्योर एक work है, यानी कि स्टोरी के हिसाब से चीज़ें चल रही हैं। तो बहुत अच्छे से wwe सुपरस्टार्स ने अपना पार्ट निभाया। बाकी मैकेंटायर की कोई रियल इशूज़ नहीं है, वो सिर्फ wwe की स्टोरी को फॉलो कर रहे हैं। एंड आप देख ही सकते हो कि वीडियो फुटेज कैमरामैन ने इशारा करा तो उसी को फॉलो करके Drew McIntyre काफ़ी एग्रेशन में जा रहे थे एंड ये कुछ न्यूज़ फैल गई। हालांकि पी डब्ल्यू इंसाइडर काफ़ी ट्रस्टेड है, मेरे हिसाब से wwe का पूरा कंट्रोल हो चुका है इन वेबसाइट्स वालों पे, तो वो जो चाहते हैं पोस्ट कराते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Ryback को लेके। तो काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होगा, जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि कल जो है Ryback ने अनाउंस करा था कि अगर cm punk का रिटर्न हो जाएगा तो वो रिटायर हो जाएंगे। हालांकि मुझे नहीं पता कि वो अभी कहाँ कम्पीट करते हैं कहाँ नहीं करते हैं, बट उन्होंने कहा था कि वो प्रो रेसलिंग से रिटायर हो जाएंगे। अभी cm punk का रिटर्न हो चुका है, लेकिन Ryback रिटायर नहीं हो रहे हैं, यानी कि उन्होंने इस चीज़ से रिफ्यूज़ कर दिया है, अपने स्टेटमेंट से वो पीछे हट चुके हैं। फैंस काफ़ी खुश हो रहे थे कि भाई ये रिटायर हो जाएगा, लेकिन ये हुए नहीं है। इनकी तरफ से आया है रिस्पॉन्स कुछ ये निकल के सामने, कहते हैं I will not be retiring, he had to return to AEW and that didn't happen, thank you for supporting. अपना ये ब्रांड प्रमोशन भी करते हैं। तो ये कह रहे हैं कि भाई मैंने तो सिर्फ ये बोला था कि अगर वो कल आता है, तो मैंने ये कहाँ बोला था कि कहाँ आता है, वो तो wwe में आया, AEW में नहीं आया, तो मैं रिटायर नहीं होऊंगा।
इसके बाद फैंस काफ़ी भड़क गए, फैंस चाह रहे हैं कि रिटायर हो जाए। तो यहाँ पे Ryback मजे लेते हुए फैंस के काफ़ी सारे लोग चाह रहे थे कि रिटायर हो जाए। पता नहीं एरिक बिशॉफ का नहीं पता मुझे, एरिक बिशॉफ तो कह रहे थे कि वो टकले हो जाएंगे अगर cm punk आ जाएंगे तो, अब उनका क्या होगा पता नहीं। लोगों ने भाई अलग अलग से चैलेंजेस लेके रखे थे लेकिन कंप्लीट अब नहीं कर रहे हैं भाई। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में जो कि Stephanie McMahon को लेके। Stephanie McMahon को लेके काफ़ी टाइम बाद अपडेट निकल के सामने आ रही है। एंड आपको मालूम होगा कि Stephanie McMahon का अब wwe के अंदर कोई आज सच रोल है नहीं, लेकिन Stephanie McMahon आज Survivor Series में बैक स्टेज प्रेजेंट थी, ये अपडेट निकल के सामने आई थी। एंड आपको बता दूं कि ये जो न्यूज़ निकल के सामने आई है इसमें ये बताया गया कि जो Stephanie McMahon है वो एक्चुअली में आ, किसी मेन रोल में नहीं आई है। मतलब ऐसा नहीं है कि उनकी प्रोडक्शन में कोई ऐसे इंपॉर्टेंट ज़रूरत थी या फिर कोई उन्होंने इन्फ्लुएंस करा किसी को या फिर cm Punk से रिलेटेड। बस ये बताया गया कि वो Survivor Series में एक मोमेंट शेयर करना चाहती थी। अब मुझे जहाँ तक लगता है कि ये cm Punk से ही रिलेटेड होगा, क्योंकि cm Punk के बारे में उनको आइडिया होगा कि वो आने वाला है, तो then शायद ये रीज़न हो सकता है। अगर एज सच कोई बहुत इन्फ्लुएंस नहीं है, wwe के बिहाइंड द सीन्स चीज़ों में उनका वर्क नहीं है, तो then क्यों आएंगे, क्यों ही आएंगे Survivor Series में। तो मेरे हिसाब से cm Punk की वजह से ही उनका भी एक टेम्पररी रिटर्न हुआ था, लेकिन वो ऑफिशियल वर्क में नहीं है, बस ऐसे ही घूमने फिरने वाली बात है। तो ये कुछ अपडेट निकल के आई थी सामने। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए गाइस ये कुछ अपडेट्स हैं एंड I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन मिली हो। एंड तो कुछ नहीं है, मेरे पास बोरी भर के इन्फॉर्मेशन है, अभी खाली करना चालू करूंगा, दो तीन वीडियो शायद और आ सकती है, दो तो मिनिमम आएगी भाई, तो वेट करो उनका। फिलहाल इतना ही कुछ है, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब तो जरूर से कर देना। देखो भाई अब तो cm Punk भी आ चुका है, तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल बनता है। एंड ज्वाइन कर लेना Whatsapp channel को, कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ वहाँ पे भेजी है जो कि शायद आपको पसंद आएगी। एंड चैनल पे भी आपको बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि आखिर Whatsapp channel पे मैंने क्या भेजा है। अगर आपको पहले पता करना है तो ज्वाइन कर लो, आपको मिल जाएगी लिंक डिस्क्रिप्शन में। इंस्टा, ट्विटर, इन सब के भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।